ओम शांति। एवरफुल पतित पावन ज्ञान सागर हम बच्चों को अपने समान फूल बनाने के लिए आते हैं, जिसके लिए हमारे अंदर जो अवगुण रूपी कांटे हैं उसको निकाल कर हमारे अंदर दिव्य गुणों की खुशबू भरने के लिए हमें ऊंचे से ऊंचा ज्ञान देते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 15 फरवरी 2024 के मधुर महावाक्यों को। जिन बच्चों में ज्ञान की धारणा होगी उनकी निशानी क्या होगी? कमाल करके दिखाएंगे, किसी को भी दुख नहीं देंगे, उनकी अवस्था अचल अडोल होगी, कोई भी बेसमझी का काम नहीं करेंगे, अवगुण रूपी कांटों को निकालते जाएंगे, नष्टोमोहा बन रूहानी सर्विस में लग जाएंगे, दूसरों का कल्याण करने बिगर रह नहीं सकेंगे। फूल बनने वालों को कौन सी महसूसता आनी चाहिए? पहले हम सब कांटे थे, हम फूल बन रहे हैं। छीछी काम करना क्या है? बेसमझी। यहाँ हम क्या सीख रहे हैं? किसी को दुख नहीं देना है। बाप कौन सी शिक्षा देते हैं? सदैव सुख देते रहो। सेकंड में क्या हो सकता है और टाइम किस में लगता है? सेकंड में बाप का वर्षा मिलता है, लायक बनने में टाइम लगता है। बाप का वर्षा क्या है? स्वर्ग की बादशाही। हमें किस बात की खुशी है? बाबा के मिलने की। हम विश्व के मालिक थे। जास्ती याद की यात्रा किसकी होगी? जिसने जास्ती भक्ति की होगी। शिव बाबा ने कौन से प्रश्न लिखवाए? भ्रष्टाचारी हो या श्रेष्ठाचारी, कलयुगी कांटे हो या सतयुगी फूल हो। हमें कौन सी प्रतिज्ञा करनी है? कोई भी मरे हमको रोना नहीं है। समर्थ रहने के लिए कौन से दो शब्द याद रखने हैं? शुभ चिंतन, शुभ चिंतक। किससे खेलना है और किससे नहीं? गुणों से, शक्तियों से, ज्ञान रत्नों से खेलना है, मिट्टी से नहीं। शिव बाबा की याद से क्या फायदे होंगे? कट निकल जाएगी, पाप भस्म हो जाएंगे, सतो प्रधान बन जाएंगे, अवगुण निकल जाएंगे, पक्का सोना बन जाएंगे, वैकुंठवासी बन जाएंगे। बाबा ने कुछ बातों के लिए कहा, ऐसा क्यों है? सब कुमारियों के चरणों में गिरते हैं क्योंकि फूल हैं। बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं क्योंकि बच्चा मालिक है। सतयुग में मखमल का शरीर मिलता है क्योंकि आत्मा प्योर है। भाई भाई को देखना है क्योंकि भाई बहन के संबंध से भी बुद्धि चलायमान होती है। शुभ चिंतन और शुभ चिंतक दोनों बातों पर अटेंशन रखना है क्योंकि बहुत सी समस्याएं ऐसी हैं, लोग ऐसे हैं जो वाणी से नहीं समझते, लेकिन शुभ चिंतक बन वाइब्रेशन दो तो बदल जाएंगे।
हमें किन बातों की धारणा करनी है? मोहजीत बनना है, सबको सुख देना है, दैवी गुण धारण करने हैं, बाप समान मीठा बनना है, किसी को दुख नहीं देना है, विनाशी शरीर से दिल नहीं लगानी है, कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है, अपना और दूसरों का कल्याण करना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम ऐसी दुनिया में जा रहे हैं जहाँ दिव्यता की खुशबू होगी, खुशी ही खुशी होगी, सुख ही सुख होगा। जिसके लिए अभी हमें अभ्यास करना है कि अपने अंदर के कांटों को निकाल, दिव्य गुणों की खुशबू को भरें और किसी को दुख ना दें, सबको सुख देने के कर्तव्य में जुट जाएं। ओम शांति।